Hello friends, welcome to Student Pedia. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डॉक्यूमेंट्स के बारे में, जो कि आपको यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी admission लेते वक्त किसी भी बीएड कॉलेज में। झारखंड यहाँ पर बीएड एंट्रेंस एग्जामिनेशन आपने दे दिया, उसके बाद आपको करना क्या है, सारे यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स देख के रख लेने हैं आपके पास, ताकि आपको यहाँ पर आसानी हो, बाद में प्रॉब्लम ना हो। कास्ट सर्टिफिकेट जिनके पास नहीं होगा वो यहाँ पर बना लेंगे। यहाँ पर जो है कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, और याद रखें यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको मांगे जाएंगे काउंसलिंग के टाइम भी। आप जो ऑनलाइन काउंसलिंग करेंगे जिसके बेसिस पे आपको यहाँ पर कॉलेज अलॉट होगा, उसके बाद आप जाएंगे उस कॉलेज में admission लेने के लिए। ठीक है, ये प्रोसेस रहता है। एग्जामिनेशन दिया, काउंसलिंग आप ऑनलाइन कर रहे हैं, रैंक जो आपकी आएगी उस बेसिस पे आपको कॉलेज अलॉट किया जाएगा। कॉलेज अलॉट होने के बाद जिस कॉलेज में आपको मन करे वहाँ पर चले जाइए जिसका आपको अलॉटमेंट हुआ है, और उसमें जाकर फिर admission दिला दीजिए आप, और जो है उसके बाद आपका admission हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है मांगा जा रहा है printed copy of admission application form. तो आपने जो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करा है बीएड के लिए वो चाहिए होगा। अलॉटमेंट लेटर क्या है, अलॉटमेंट जब आपका कौन सा होता है, यहाँ पर काउंसलिंग ऑनलाइन करेंगे तो उसके बाद अलॉटमेंट लेटर आपको मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर होगा सीएलसी कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ये जो है आपको यहाँ पर कॉलेज से मिल जाने वाली है। यहाँ पर साथ में आपको मैट्रिकुलेशन एडमिट कार्ड देना होगा, यानी मैट्रिक का एडमिट कार्ड जो मिला था आपको वो लेकर जाइएगा, और जो है मार्कशीट भी लेकर जानी होगी आपको, जो आपकी मार्कशीट है। फिर जो है बोर्ड सर्टिफिकेट, जो भी बोर्ड में होंगे वहाँ पर एक सर्टिफिकेट मिलती है, बोर्ड सर्टिफिकेट आपको भी मिला होगा, देखिएगा। साथ में इंटरमीडिएट के लिए भी आपको एडमिट कार्ड, मार्कशीट और जो है बोर्ड सर्टिफिकेट आपको देना है। फिर जो है अगर आप बात करें डिग्री की, तो डिग्री की एडमिट कार्ड आपको लगेगी, एडमिट कार्ड आपको मिलता होगा एग्जामिनेशन की। देखिए काफ़ी लोगों को होता है कि यहाँ पर नहीं होते सर्टिफिकेट एडमिट कार्ड, ठीक है, तो ऐसे में कोई भी प्रॉब्लम नहीं, ऑनलाइन हुआ होगा काफ़ी लोगों को, तो एडमिट कार्ड की यहाँ पर जरूरत नहीं, आप बस यहाँ पर एप्लीकेशन लिख दीजिएगा, जरूरत पड़े तो या बता दीजिएगा सिचुएशन कि एडमिट कार्ड हमें नहीं दिया गया था। साथ में जो है डिग्री की मार्कशीट आपकी, यानी ग्रेजुएशन की बात की जा रही है, यहाँ पर आपको जो है मार्कशीट देनी होगी, सर्टिफिकेट देनी होगी जो कि आपको कॉलेज से मिलती है। काफ़ी लोग यहाँ पर पीजी के बाद जाते हैं तो पीजी में एडमिट कार्ड आपको देना होगा, मार्कशीट देनी होगी और साथ में आपको पीजी सर्टिफिकेट देगा देना होगा। मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट कई बार रिक्वायर्ड होता है, यहाँ पर जो है आप जाए कॉलेज तो वहाँ पर जो है साइन वगैरह भी कर लें तो यहाँ पर काम बन जाता है, ठीक है। साथ में फोटोकॉपी जो है कास्ट सर्टिफिकेट की आपको देनी होगी, एप्लीकेबल है तभी बता दूं, यहाँ पर अदर कैटेगरी के लिए ज़रूरत नहीं, जो है बिलोंग करते हैं वो यहाँ पर बनवा लेंगे, अगर नहीं है उनके पास लेटेस्ट वाला तो फोटोकॉपी जो है इनकम और यहाँ पर जो है असिस्ट सर्टिफिकेट ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए है तो वो आप यहाँ पर बनवा लेंगे। डिसेबिलिटी जो है जिनके, तो यहाँ पर पीएच कैंडिडेट जो है वो यहाँ पर सर्टिफिकेट बनवा लेंगे, photocopy of disability certificate चाहिए। साथ में फोटोकॉपी ऑफ आधार कार्ड, ये सबके लिए है, आधार कार्ड की फोटोकॉपी लेके जाएंगे। और ओरिजिनल अंडरटेकिंग जो है यहाँ पर मिनिमम ट्वेंटी रुपीज़ का यहाँ पर जो है आपको ले लेना है, जुडिशियल स्टैम्प पेपर कोर्ट से मिल जाएगा। साथ में original anti ragging declaration minimum twenty rupees non non judicial stamp paper आपको लेकर जाना है। तो ये जो है रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं at a time of BEd college admission, ठीक है। तो ये जो है आपको लेकर जाना होता है, लिस्ट देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि यहाँ पर बाद में आसानी हो, धीरे धीरे करके अपडेट कर लीजिए, एक दो महीने में आपको admission मिल जाने वाला है। Thanks for watching, best of luck.